तो दोस्तों अगर आप एक यूटूबर है तो आपके फोन में ये 5 अप्लिकेशन जरूर होना चाहिए मैं आपको जिस अप्लिकेशन के बारे में बताने वाला हूँ इस अप्लिकेशन को आपके फोन में होना ही होना चाहिए क्योंकि आप अपने चैनल को अपने फोन से ही हैंडल कर सकते हैं तो चलिए बिना देर किये शुरू करते हैं इस वीडियो को और बताते हैं कि आपके फोन में वो कौन सी पाँच अप्लिकेशन है जो कि जरूर होना चाहिए सो हेलो दोस्तो मैं राहुल स्वाबत करता हूँ आपको हमारे इस यूटूब चैनल राह तक में दोस्तो किसी भी यूटूबर के लिए उसके दिमाग में सबसे पहले यही आता है कि मैं अपने फोन से अपने वीडियो को कैसे सूट करूँ इसके लिए आपको application होनी चाहिए जो कि आपका external mic भी वह वहाँ पे attach कर सके इसके लिए एक application आता है open camera इस application में आपको बहुत सारे ऐसे features मिल जाते हैं जिसको आप camera से comparison कर सकते हैं means आप इस application में अपने phone से external mic को attach करके आप अपना कोई भी video को suit कर सकते हैं ताकि आपकी आवाज जो है आपके audience के पास clear पहुंच सके आप open camera को अपने phone में install कर लिजे उसके बाद इस application के setting को open कीजे वहाँ video setting में जाने के बाद source of mic पे आप click करके आप वहाँ से external mic को choose कर लिजे वहाँ से आप अपना external mic को इस application के through attach करके आप अपने voice को audience के पास अच्छे से पहुंचा सकते हैं और इस application में आपको एक face deduction का भी option मिल जाता है आपका face जहां भी होगा यह application आपके face को deduct कर लेगा और आपका video बिलकुल ही HD quality में वहाँ से suit हो जाएगा आप इसमें brightness, quality वेगरा भी आप यहां से adjust कर लेते हैं अब चलता है second application की तरफ second application है video suit करने के बाद हम उस video को edit करते हैं तो video editing करने के लिए आपके phone में होना चाहिए वो है Kinemaster जी यहां Kinemaster एक बहुत ही heavy application है आपके phone के लिए आप इस application की help से अपने video को काफी हद तक अच्छा से edit कर सकते हैं आपको नहीं पता है कि आप Kinemaster से video को edit कैसे कर सकते हैं तो मैं आपके लिए एक अलग से इसके लिए video provide कर दूँगा जिसमें आपको सारी details में बताऊंगा कि आप Kinemaster application की help से अपने video को edit कैसे कर सकते हैं तो यह भी application आपके phone में जरूर होना चाहिए अब उसके बाद हमारा आता है thumbnail maker जी हाँ हम thumbnail को create करते हैं तो इसमें आपको दो application है एक है PixArt और second है Pixel Lab PixArt में थोड़ा हमारे thumbnail का quality है वो down हो जाता है बलकि Pixel Lab में आपका thumbnail quality बहुत ही high रहती है वो आपके thumbnail को high resolution में provide करता है तो आप इस application के help से अपना thumbnail high resolution में create कर सकते हैं और आप अपने thumbnail को वहाँ अपने वीडियो में add कर सकते हैं और fourth हाता है हम किसी भी topic को या किसी भी tag को add करते हैं अपने वीडियो को upload करने के लिए तो आपके phone में एक application होना चाहिए वो है TubeBuddy आप इस application की help से कोई भी topic चूच कर सकते हैं कि आप किस topic पे अपना video create कर सकते हैं आपके channel के हिसाब से आपके videos में कौन सा topic होना चाहिए आप TubeBuddy की help से अपने tags को वहाँ पे add कर सकते हैं tag देख सकते हैं कि कौन सा tag कितना ranking कर रहा है वहाँ से आप tag को चूच करके अपने video में add कर सकते हैं आप वहाँ से description देख सकते हैं आपके videos का description कैसा होना चाहिए तो यह भी application आपके phone में जरूर होना चाहिए TubeBuddy और जो fifth and last application है I hope कि सभी creator के पास यह application होगा जी हाँ कोई वी creator इस application को अपने mobile में पहले से install करता है उसका नाम है YouTube Studio अगर आपके पास यह application नहीं है तो आप Play Store से आप इस application को download करके आप अपने channel को YT Studio से handle कर सकते हैं आप अपने channel का ranking दे सकते हैं subscriber, comments, video, publish, unpublish, xy कुछ भी आप अपने channel से related YouTube Studio में देख सकते हैं तो दोस्तो यही थे वो 5 application जो कि मैंने आपको बताया हर एक creator के पास phone में यह application होना ही चाहिए अगर नहीं है तो तुरंत इस application को Play Store से download कर लिजे और आप अपने channel को अच्छे से grow कर सकते हैं इस सभी application के थूँ तो दोस्तो आई होब कि आपको यह वीडियो पसंद और समझ आया हुगा तो हमारे इस वीडियो को share कीजे लाइक कीजे और हमारे channel को subscribe चरूर कर लिजे तब तक के लिए धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में